अस्सलाम हम लोग क्लास फ़र्स्ट की Urdu पढ़ रहे हैं और हम लोगों ने इसमें बहुत सारे चैप्टर्स को मुकम्मल कर लिया है। और आज हम लोगों को पढ़ना है चैप्टर नंबर फोर्टीन का आधा और सफ़ा बाकी था जो। कल चैप्टर नंबर फोर्टीन में हम लोगों ने जज़म की पहचान पढ़ा था कि जज़म कहाँ यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है और उसके मिसाल लेकर हम लोगों ने एग्जाम्पल लेकर वर्ड बनाया था। आज उसी वर्ड के ज़रिए हम लोग जुमला बनाएँगे, सेंटेंस बनाएँगे। चलिए देख लेते हैं। अंगूर पसंदीदा फल है। देखिए, अंगूर के नून में जो है वो जज़म लगा हुआ है। पसंद के नून में जज़म लगा हुआ है, फल के लाम में जज़म लगा हुआ है। ये पुल बहुत खूबसूरत है। जहाँ भी आवाज़ रुक जा रही है, जहाँ भी मेरी आवाज़ रुक जा रही है, वहाँ पर जज़म लगा हुआ है। कुर्सी लकड़ी की है। दिल हाजिर रख कर नमाज़ पढ़ो। कापी और कलम मेज़ पर है। गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। देखिए, अंगूर पसंदीदा फल है, ये पुल बहुत खूबसूरत है, कुर्सी लकड़ी की है, दिल हाजिर रख कर नमाज़ पढ़ो, कॉपी और कलम मेज़ पर है, गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। इसे एक मरतबा हम लोग लिख कर देख लेते हैं। देखिए, अंगूर पसंदीदा फल है। क्या है? अंगूर पसंदीदा फल है। अंगूर पसंदीदा फल है। देखिए, फिर है ये पुल बहुत खूबसूरत है। ये पुल बहुत खूबसूरत है। ये पुल बहुत खूबसूरत है। देखिए, ये पुल बहुत खूबसूरत है। फिर एक कुर्सी लकड़ी की है।
क्या है? कुर्सी लकड़ी की है। कुर्सी लकड़ी की है। फिर है दिल हाजिर रख कर नमाज़ पढ़ो। दिल हाजिर रख कर नमाज़ पढ़ो। देखिए, दिल हाजिर रख कर नमाज़ पढ़ो। उसके बाद है कॉपी और कलम मेज पर है। क्या है? कॉपी और कलम मेज पर है। कॉपी और कलम मेज पर है। देखिए, कॉपी और कलम मेज पर है। फिर है गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। ठीक है, गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। देखिए, हम लोगों ने हिंदी के ज़रिए से इसको समझ लिया है। देखिए, अंगूर पसंदीदा फल है, ये पुल बहुत खूबसूरत है, कुर्सी लकड़ी की है, दिल हाजिर रखकर नमाज़ पढ़ो, कॉपी और कलम मेज़ पर है, गुलाब का फूल हुजूर को बहुत पसंद था। आप लोग इसको अपनी नोटबुक में उतार लीजिए, इससे आप लोगों को बहुत आसानी होगी। आगे देखिए, दूसरी एक्सरसाइज है पढ़िए और लिखिए। देखिए क्या है, पढ़िए और लिखिए। दिन, बर्तन, बर्फ, शाम। इसको हम लोग लिख लेते हैं एक मर्तबा। दिन, बर्तन, बर्फ और शाम।
आप लोग इसमें जो भी आप लोगों को इस वाले चैप्टर में समझ में नहीं आएगा, आप कमेंट में बताइएगा, मैं उसका ज़रूर सॉल्यूशन दूंगी। और आप लोग अपना पिछला सबक रिवाइज़ करते रहिए, इससे आने वाले सबक में आपको बहुत ही आसानी होगी। और आ, इसी तरीके से हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाएंगे अपने Urdu के सफ़र में। और आप लोग अगर Urdu सीखना चाहते हैं तो मेरी हर एक वीडियो अच्छे से देखेंगे और आपको जो भी नहीं समझ में आएगा आप ज़रूर पूछिएगा, तो आप लोगों को बहुत मेरी वीडियो देखने से बहुत बेनिफिट होगा Urdu के सफ़र में, Urdu को सीखने और लिखने में। पढ़िए, आपको पढ़ना भी आ जाएगा, लिखना भी आ जाएगा और आप बहुत अच्छे से हर एक लफ्ज़, लेटर, जुमला, कहानी कुछ भी आप लिख सकते हो Urdu में। और इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिए। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।